हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, तो हम लोगों ने इसकी एक क्लास कर ली है नाइन चैप्टर की, और आज हम इसके सेकंड क्लास में आए हैं। और इसमें आज मैं आपको इसके नए क्वेश्चंस और थोड़े अपर लेवल के क्वेश्चंस करवाऊंगा, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। पिछली क्लास में हमने इसके बेसिक्स कर लिए थे, आज हम इसके अपर लेवल के क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, चलिए, तो जैसा देख रहे हैं आप यहाँ पे सिक्स्थ क्वेश्चन की एक फिगर बनी हुई है। ठीक है, पहले मैं इसको समझाता हूँ, उसके बाद फिर मैं बताऊंगा कि कैसे कैसे बनाया गया है ये। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है, पहले क्वेश्चन समझिए। क्वेश्चन है कि भाई एक डेढ़ मीटर लंबा लड़का है जो एक तीस मीटर लंबी बिल्डिंग के सामने खड़ा है, और वो जब बिल्डिंग के टॉप को देखता है तो थर्टी डिग्री का एंगल बनता है, और चलकर जब पास आता है तो सिक्सटी डिग्री का एंगल बनता है जब वो दोबारा टॉप को देखता है। तो बताओ कि वो बिल्डिंग की तरफ कितनी दूर चलकर आया। ठीक है, बहुत आसान क्वेश्चन है कि भाई लड़का है यहाँ पर, ठीक है, डेढ़ मीटर लंबा लड़का है, तीस मीटर की बिल्डिंग है। कितने मीटर की बिल्डिंग है? तीस मीटर की बिल्डिंग है। और बच्चों अब तीस मीटर की बिल्डिंग है तो तीस में से डेढ़ तो उसने अपनी हाइट से ही कवर कर दिया ना। तीस मीटर की बिल्डिंग को डेढ़ मीटर तो उसने अपनी हाइट से ही कवर कर दिया, तो देखने के लिए रह कितना गया? Twenty eight point five. देखने के लिए रह कितना गया? Twenty eight point five. अब जब वो पहले स्टेज से देख रहा है वहां पे तो थर्टी डिग्री का एंगल बना रहा है, जबकि चलकर पास आया तो सिक्सटी डिग्री का। क्यों? क्योंकि जितना हम दूर रहते हैं उतना देखने के लिए हमारे लिए आसान होता है, लेकिन जितना हम पास आते हैं तो हमें देखने के लिए गर्दन उतनी ही ऊपर उठानी पड़ती है। तो it means पास में एंगल ज्यादा और दूर में एंगल कम। अब फिर उसने पूछा कि बताओ ये कितनी दूर चलकर आया, एक्स मीटर। तो ये हम काम करते हैं। ठीक है भाई, चलो तो शुरू करते हैं भाई, शुरू करते हैं। ठीक है, let let the boy let the boy let the boy covers distance बराबर x metre. ठीक है, ठीक है बच्चों, let the boy cover the distance x metre, माना लड़के द्वारा तय की गई दूरी। ठीक है बच्चों, तय की गई दूरी। अगला, तय की गई दूरी। और now the height of tower, sorry the height of building is, height of building is कितना भाई? थर्टी मीटर। भवन की ऊंचाई इतना। And the height of boy, height of boy कितना भाई, 1.5 मीटर, लड़के की ऊंचाई इतनी। And the distance between boy and building, तो वाई मीटर मान के चल रहे हैं हम, तथा लड़के और भवन के बीच की दूरी, ठीक है, वाई मीटर। नाउ तो अब क्या करेंगे बच्चों, सब कुछ हमने लिख लिया है। अब क्या है, अब हम बोलेंगे now the remaining height, remaining height of क्या भाई, बिल्डिंग कितना भाई, 28.5 मीटर, ठीक है, भवन की शेष ऊंचाई, ठीक है। अब क्या है, बहुत सिंपल। नाउ अब कुछ नहीं करना बच्चों, पहले मैंने ज-, अब मैं आपको बता दूँ, हमेशा पहले छोटे ट्रायंगल में काम करते हैं। किसमें काम करते हैं, छोटे ट्रायंगल में, उसके बाद बड़े ट्रायंगल में। तो पहले छोटे ट्रायंगल में काम करो भाई। छोटे ट्रायंगल कौन सा है, A B D, in triangle A B D, ठीक है। तो ये है परपेंडिकुलर, ये है क्या भाई, बेस। तो परपेंडिकुलर बेस किसका होता है, टेन का, तो टेन सिक्सटी। परपेंडिकुलर क्या है, ए बी, बेस क्या है, बी डी। तो ये हो गया रूट थ्री, ए बी कितना twenty eight point five, B D कितना है वाई, वाई उधर जाएगा तो root three Y twenty eight point five, root three यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा, डिवाइड। और आपको जैसा कि पता है रैशनलाइज होएगा, twenty eight point five root three और root three root three three cancel out हो जाएगा बच्चों, न-, नाइन टाइम्स और ये फाइव टाइम्स, तो y की वैल्यू आ गई nine point five root three, equation number first, ये इतने मीटर आ गया। नाउ अब आएँगे in last triangle, in triangle बड़े वाले में आएँगे A B F, A B F, ठीक है जी। तो चलिए, हाँ जी, क्या होगा अब देखिए, इसके हिसाब से भी ये परपेंडिकुलर है और ये पूरा क्या होगा, बेस। तो परपेंडिकुलर और बेस किसका होता है, टेन का, तो टेन थर्टी। और परपेंडिकुलर कौन है, ए बी, और बेस कौन है, बी एफ। तो tan thirty one by root three, A B, A B कितना है, ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव, और बी एफ, बी एफ कितना है भाई, बी डी प्लस में F D, B D plus में एफ डी या डी एफ, जो भी लिखना लिख लो, ठीक है।
One upon root three twenty eight point five, और भाई बी डी कितना आपका, बी डी है वाई, ठीक है, और डी एफ कितना आपका एक्स, उठा के वहां ले जाओ, y plus x twenty eight point five, उससे मल्टीप्लाई करोगे रूट थ्री। हाँ भाई वाई की वैल्यू अभी अभी nine point five root three plus x twenty eight point five root three, ये प्लस का उधर जाके माइनस हो जाएगा, twenty eight point five root three minus nine point five root three. हाँ जी, तो बस ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव में से कितना है नाइनटीन रूट थ्री मीटर। तो ये आपका एक्स आ गया भाई, ये आपका क्या आ गया, एक्स आ गया, ये आपका क्या आ गया, एक्स आ गया, ठीक है, ठीक है, नोट करो इसे जल्दी फटाफट। चलिए ये नोट कर लिया होगा। अगला क्वेश्चन, हाँ जी एट्थ क्वेश्चन, क्या बोला गया बच्चों कि एक ना आपके पास पेडिस्टल है, आपके क्या पेडिस्टल, पेडिस्टल समझते हो आपने? अगर कभी कोई मूर्ति देखी होगी तो क्या करते हैं, देखा होगा आपने कि पहले एक स्टैंड बनाया जाता है और उस स्टैंड के ऊपर मूर्ति बनाई जाती है, तो उसी को पेडिस्टल कहा जाता है जिसके ऊपर मूर्ति रखी जाती है। तो मान लीजिए एक पेडिस्टल है और कह रहे हैं इस पेडिस्टल के ऊपर एक मूर्ति खड़ी है और वो मूर्ति है 1.6 मीटर लंबी। वो मूर्ति कितनी लंबी है? 1.6 मीटर लंबी। पेडिस्टल की हाइट क्या है हमें नहीं पता, मान लिया एच मीटर। अब कुछ दूरी पे एक बंदा खड़ा है जो सबसे पहले स्टैचू यानी कि मूर्ति की मूर्ति के टॉप को देखता है और मूर्ति के टॉप को देखेगा तो 60 डिग्री का एंगल बनाएगा, और उसके बाद पेडिस्टल के टॉप को देखता है जो कि कितने डिग्री का एंगल बना रहा है, 45 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो कह रहा बताओ what is the height of pedestal, नाम देंगे ए बी सी डी, ठीक है। तो सबसे पहले एक्स मीटर इसको भी ऐड कर लो, पहले let the height of pedestal, तो कितना भाई, एच मीटर। माना पेडिस्टल की ऊंचाई, पेडिस्टल की ऊंचाई H metre, and the, and the distance between, and the distance between क्या भाई, ऑब्जर्वर एंड पेडिस्टल, तो कितना है एक्स मीटर, तथा प्रेक्षक और पेडिस्टल के बीच की दूरी, ठीक है। नाउ, ठीक है, नाउ अब क्या करें भाई, अब ऐसा करते हैं पेडिस्टल और उसके बीच की दूरी क्या करें, चलिए तो मैंने बताया था आपको हमेशा पहले छोटे ट्रायंगल में काम करते हैं, तो ए बी सी में आओ, इन ट्रायंगल ए बी सी, ठीक है। तो छोटा छोटा ट्रायंगल का एंगल छोटा, परपेंडिकुलर बेस, तो भाई परपेंडिकुलर बेस क्या होता है टेन, टेन फोर्टी फाइव, परपेंडिकुलर कितना है बी सी, बेस कितना है ए बी, टेन फोर्टी फाइव वन, बी सी कितना है एच, ए बी कितना है एक्स, एक्स वहां गया x h, equation number first, ठीक है। उसके बाद बड़ा triangle, in triangle A B D, A B D, ठीक है जी, ए बी डी, तो ये 60 डिग्री के सामने वाला परपेंडिकुलर और ये बेस, तो भैया परपेंडिकुलर यानी कि टेन सिक्सटी, और परपेंडिकुलर क्या है बी डी, और बेस क्या है ए बी, टेन सिक्सटी का मतलब root three, B D, B D किससे मिलकर बना है बी सी और सी डी से, बी सी और सी डी से, ए बी किससे मिलकर बना है एक्स से, एक्स वहां जाएगा root three x, B C कितना है एच, सी डी कितना है वन पॉइंट सिक्स। अब देखो मुझे वैल्यू सिर्फ एच की निकालनी है, तो एक्स से कोई लेना देना नहीं है, तो देखो हम क्या देखेंगे कि एक्स किसके बराबर है एच के, तो बस एक्स की जगह पर एच आ जाएगा, तो प्लस का एच इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का एच, एच कॉमन निकाल लो तो बचेगा under root three minus one बराबर वन पॉइंट सिक्स। हाँ भाई ये पूरा इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा डिवाइड, और जैसा कि आप जानते हैं रैशनलाइज, ठीक है, तो अगर बीच में माइनस है तो प्लस और प्लस है तो माइनस, one point six root three plus one. हाँ जी, A minus B A plus B, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, रूट थ्री से स्क्वायर कटा तीन, एक का स्क्वायर एक, तो एच बराबर root three, one point six root three plus one, और तीन में से एक गया दो, कट जाएगा जीरो पॉइंट एट, तो बच्चों हाइट कितनी आ गई zero point eight root three plus one metre. तो बच्चों पेडिस्टल की हाइट आ गई zero point eight root three plus one metre, ठीक है। चलिए करो बच्चों, नोट करो इसे। चलिए ठीक है, चलिए ये हो गया। इसका क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या है कि भाई from the point on the ground and the angle of elevation of the bottom and the top of the transmission tower fix at the top of 20 metre high building 45 degree and 60 degree respectively, find the height of tower. लो जी, जैसे अभी मैंने वो पेडिस्टल वाला कराया था ना, सेम वही क्वेश्चन है, बस ये है कि अब की बार टावर की हाइट 20 मीटर दे रखी है आपको पहले से ही, और ग्राउंड पे एक पॉइंट है, सॉरी ये बिल्डिंग है और इसके ऊपर टावर है। टावर के टॉप को देखते हैं टावर के टॉप को देखते हैं तो 60 डिग्री का एंगल बनता है, और टावर के बॉटम को देखते हैं तो 45 डिग्री का एंगल बनता है। ठीक है, तो कह रहा what is the height of भाई क्या टावर, इसको एच मीटर मान लेते हैं, नाम देंगे ए, नाम देंगे बी, नाम देंगे सी, नाम देंगे डी। ठीक है, तो और इसकी दूरी को एक्स मीटर मान लेंगे ऑब्जर्वर को। तो भाई let the height of tower, तो टावर की हाइट क्या मान ली हमने, एच मीटर माना टावर की ऊंचाई। और मैं कहूँगा कि पहले ना आप इसे खुद करके देखो, अगर नहीं होगा तब इस वीडियो को चला के देखना। H metre and the distance between observer and building, तो कितनी मान लोगे, एक्स मीटर, तथा भवन और प्रेक्षक के बीच की दूरी। ठीक है, नाउ अब क्या भाई, बस बात खत्म। सबसे पहले छोटे ट्रायंगल में आएँगे। छोटा ट्रायंगल कौन है, A B C, A B C भाई छोटा ट्रायंगल तो एंगल भी छोटा, परपेंडिकुलर और बेस तो टेन, टेन फोर्टी फाइव, परपेंडिकुलर कितना है बी सी और बेस कितना है A B, tan forty five one, B C कितना है एक्स, ए बी कितना है ट्वेंटी, तो ये कितना आ गया ट्वेंटी, तो यानी एक्स बराबर कितना आ गया ट्वेंटी, एक्स बराबर कितना आ गया ट्वेंटी मीटर, तो ये आ गया आपका ट्वेंटी मीटर। अब आ जाओ भाई बड़े ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल ए बी डी। ठीक है, तो भाई अब भी क्या होगा, सिक्सटी के हिसाब से ये पूरा परपेंडिकुलर और ये पूरा बेस, तो मतलब वही टेन सिक्सटी, क्योंकि परपेंडिकुलर और बेस टेन में ही लगता है, तो B D perpendicular base A B, tan sixty root three B D, B D कितना है बी सी प्लस में सी डी, बी सी प्लस में सी डी, और ए बी कितना है एक्स, एक्स उठा के वहाँ ले जाओ एक्स, बी सी कितना है ट्वेंटी और सी डी कितना है एच। हाँ भाई एक्स की वैल्यू ताजा ताजा कितनी निकाली है ट्वेंटी, तो बस तो ये बन जाएगा ट्वेंटी रूट थ्री प्लस का ट्वेंटी इधर आके माइनस का एच, ट्वेंटी कॉमन ले लो, ट्वेंटी कॉमन लिया रूट थ्री माइनस वन इतना मीटर। तो ये है भाई टावर की हाइट आ गई। किसकी हाइट आ गई, टावर की हाइट आ गई। ठीक है, चलो करते चलो। ठीक है, हो गया ये। सेकंड क्वेश्चन ट्राई करेंगे आप खुद, इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन आप खुद करेंगे, टेन मैं करवा रहा हूं, इलेवन आप खुद करेंगे, ट्वेल्व आप खुद करेंगे। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर बारह तक आपको खुद ट्राई करना है। ठीक है, मैं बस आपको करवा रहा हूं क्वेश्चन नंबर टेन। ठीक है, तो इसके बाद फिर नेक्स्ट क्लास में फिर आऊँगा तो ये चैप्टर खत्म ही करा दूँगा अगली बार में।
क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा two poles of equal height are standing opposite each other on the either side of road. मान लीजिए भाई ये रोड है और इस पे एक पोल इधर खड़ा है और इस पे एक पोल इधर खड़ा है और दोनों पोल की हाइट बराबर है, यानी अगर इस पोल की हाइट h metre है तो इस पोल की हाइट भी h metre है। अब कह रहा है कि रोड के बीच में कहीं पर एक पॉइंट है और रोड पूरा का पूरा रोड है 80 मीटर का, पूरा का पूरा रोड है 80 मीटर का। तो कह रहा है रोड के बीच में कहीं पे एक पॉइंट है, मान लो एक पॉइंट यहां पर है। अब कह रहा है कि जब वो इसको देखता है, ठीक है, और जब वो इसको देखता है तो जिधर से पॉइंट पास पड़ रहा है उधर से एंगल बड़ा वाला होगा, मतलब 60 डिग्री होगा, और जिधर से पॉइंट दूर पड़ रहा है उधर से एंगल छोटा वाला होगा, मतलब 30 डिग्री होगा। अब कह रहा है तो बताओ हाइट ऑफ पोल और डिस्टेंस बिटवीन देम क्या होगा। तो ये P, ये Q, ये R, ये S, ये T, ये पॉइंट है भाई, ठीक है। तो ये लास्ट क्वेश्चन, फिर खत्म कहानी। अब एक बात बताओ, अगर मैं इस वाले को, इस वाले को x metre मान लेता हूं तो ये दोनों कितने रह जाएंगे भाई? टोटल 80 है, ये x हट गया तो बचा कितना? 80 माइनस एक्स ही तो बचा। आप ही सोचो ना, अरे भाई आपके पास पचास रुपए है, आपने बीस रुपए खर्च कर दिए, बचे कितने? तीस। तो भाई अगर टोटल डिस्टेंस 80 मीटर है और पहला पॉइंट x metre पे है तो कितने मीटर रह गया? 80 माइनस एक्स मीटर रह गया। बस यही करना है। तो बस let the height of poles, खंभों की लंबाई h metre माना, खंभों की लंबाई, ठीक है, एंड the खंभों की लंबाई होगी, हाँ भाई h metre, and the distance between, distance between poles to the point, to the point, ठीक है, तो कितना x and 80 minus x, 80 minus x metre तथा खंभों द्वारा बिंदु से दूरी तो इतनी। नाउ अब किसी भी ट्रायंगल में आ जाओ एक एक करके। Now इन ट्रायंगल सबसे पहले आ जाते हैं पी क्यू आर में, ठीक है। तो भाई ये परपेंडिकुलर, ये बेस, तो कितना आ जाएगा टेन सिक्सटी। परपेंडिकुलर क्या है आर क्यू और बेस क्या है पी क्यू, ठीक है। तो ये कितना हो गया रूट थ्री, आर क्यू कितना एच, ये कितना एक्स, एक्स उधर जाएगा, रूट थ्री एक्स बराबर एच, तो एच की वैल्यू इतनी आ गई। अब now in triangle, in triangle पी एस टी, ठीक है। तो टेन थर्टी बराबर परपेंडिकुलर कितना टी एस और बेस कितना P S, one by root three, T S कितना एच, ये अस्सी माइनस एक्स, उठा के वहां ले जाओ अस्सी माइनस एक्स, उठा के वहां ले जाओ रूट थ्री एच, ठीक है भाई, रूट थ्री एच, ठीक। और हमें एच की वैल्यू निकालनी है, हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, एच की वैल्यू निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे भाई, एच की वैल्यू निकालनी है तो कैसे निकालेंगे, चलो निकालते हैं। रूट थ्री एच किसके बराबर है, एच बराबर है रूट थ्री एक्स के, तो यहाँ पे पुट कर दो रूट थ्री एक्स, तो कितना आ जाएगा eighty minus x, root three root three three x, minus का एक्स वहां जाके प्लस का हो जाएगा फोर एक्स, फोर से काटेंगे ट्वेंटी, तो एक्स बराबर क्या आ गया ट्वेंटी, ठीक है। अब क्या करेंगे, put x in equation first, put x in equation, ठीक है, एक्स का मान समीकरण एक में रखने पे, तो यही है ना, तो एक्स की वैल्यू रूट थ्री इतने मीटर, तो एच की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, ट्वेंटी रूट थ्री मीटर, यानी दोनों खंभों की जो लंबाई है वो ट्वेंटी रूट थ्री मीटर है। और भाई एक साइड से दूरी, ठीक है, सिक्सटी डिग्री एंगल वाले से दूरी ट्वेंटी मीटर है, जबकि थर्टी डिग्री वाले से सिक्सटी मीटर है, ठीक है, ये लिख लेना। चलिए तो ये क्लास आज की यहीं खत्म, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में ये पूरा काम कर लेना बच्चों, ठीक है, जो जो क्वेश्चन दिए हैं बारह तक वो कर लेना, फिर अगली क्लास में चैप्टर खत्म करा दूंगा, ठीक है। चलिए बाय।